Hello everyone, welcome to my channel. मेरा नाम पूजा राय है और मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि नैपकिन की सिलाई आपको कैसे करनी है, सिलाई हम कहाँ से start करेंगे। तो फर्स्ट दिन का है ये। इसके बाद 10 इंच लंबाई है और 12 इंच चौड़ाई है। बहुत सारे कमेंट आए थी कि ग्राफ बनाइए और डायरी बनवा कर के सिखाइए, तो हमने कहा कि ग्राफ भी और डायरी भी आप लोगों का बनवा देते हैं। देखिए लंबाई हमारी 10 है और चौड़ाई हमारी 12 इंच है। ये हो गया, तो ये हो गया। अब जान लीजिए हम इसे चार फोल्ड कर चुके हैं। किसी भी कपड़े को या पेपर को चार फोल्ड में जैसे बांटते हैं वैसे ही बांट लेंगे। और यहाँ पे हम रखेंगे दो इंच और यहाँ पे रखेंगे हम चार इंच। अब इसे हल्के हल्के हाथ से इस तरीके से लगाएंगे डॉट डॉट करके कि मतलब सीधा जा रहा है या नहीं। सीधा जा रहा है तो फिर उसके बाद हम निशान लगा लेंगे इस तरीके से, ठीक है। तो ये दो है, दो इंच है, इसको ओपन करेंगे तो चार इंच ये होगा। अब यहाँ की चौड़ाई चार है, चार फोल्ड में ये है, ठीक है। चार फोल्ड हमने इसको किया हुआ है और ये हमारा दो इंच है, ये दो है और ये दो इंच है, तो इसको फोल्ड खोलेंगे तो ये चार इंच होगा। इसके बाद हमें क्या करना है, ऊपर से ये इतना कपड़ा हमारा एक्स्ट्रा है जिसमें कि हमें इलास्टिक एरिया बनाना है। ये इलास्टिक के लिए इसे फोल्डिंग करनी है, ठीक है। तो अब कैसे इसे देखिए, पेपर को चार बार मोड़ने के बाद नीचे की ओर से दो इंच मतलब चार होगा, खोलने पे चार होगा ये वाला प्रोसेस, और ऊपर की ओर टू इंटू टू होगा ये वाला प्रोसेस, ठीक है। तो ये देखिए इस तरीके से हो गया। अब हम क्या करते हैं, पेपर को फोल्ड करके आपको बताते हैं। ये हाफ पेज फोल्ड है, एक पेज है। अब ये हमारा हो गया तीन फोल्ड, तीन फोल्ड हुआ, वन, ये टू एंड ये थ्री। इसके बाद हमें एक बार और फोल्ड करना है। देखिए यहाँ से ये हमेशा जिस तरफ हमें मियानी रखना है उस साइड हमारा बंद साइड रहेगा, और जिस तरफ हमें आ, कमर वाला बनाना है जिसमें कि हम इलास्टिक बनाएंगे वो हमारा कटा हुआ साइड रहेगा। तो इधर दो इंच हो गया। अब इधर एक इंच करेंगे ताकि वो दो इंच आ जाए, दो इंच। अब यहाँ से यहाँ इसे मिलाते जाएंगे। देखिए ये मिला करके जैसे कि हमने ग्राफ में बताया वैसे ही इसकी कटिंग करनी है। इसके बाद ओपन करने के बाद इसकी हम कटिंग कर लेंगे।
ये हो गई हमारी कटिंग। कटिंग करने के बाद आप देखिए कि ये कैसा लग रहा है। देखिए बिल्कुल नैपकिन की तरह लगने लगा। बच्चों को इस तरीके की, मतलब छोटे बच्चे रहते हैं तो यहाँ से बच्चों का कपड़ा भी स्टार्ट होता है, जैसे लाइक चड्डी या छोटी-छोटी बंडी, तो वहीं से हम स्टार्ट करते हैं कपड़े की सिलाई भी छोटी-छोटी चीज़ों से, ताकि आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो। अब हमें ये राउंड सिलना है। सिलने से पहले थोड़ा सा हम इसको सिकोड़ लेंगे, क्योंकि पेपर है तो फटने का डर है, तो इसकी वजह से हम थोड़ा सा सिकुड़ लेंगे। सिकुड़ने के बाद बहुत सारे कमेंट आए थे कि दीदी हम जब सिलते हैं तो पेपर फट जाता है, तो उसका ये रीज़न है कि हम फोल्ड नहीं करते। फोल्डिंग करके सिलेंगे तो बिल्कुल भी नहीं फटेगा और आसानी से सिल सकती हूँ। इसके बाद हल्के हाथ से फोल्ड करते जाना है और सिलाई बनाती जानी है। गाइस अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को हिट कर दें ताकि आप मेरी वीडियो जल्दी से जल्दी देख पाएँ और जल्दी से सीख पाएँ। ज़रूरत नहीं है कि हमारे पास बहुत सारी महंगी चीज़ें हों, जैसे कि मशीन हो गया, फिर डमी हो गया, फिर महंगे महंगे प्रोडक्ट हो गए, कपड़े हो गए, तभी हम सिलाई सीखना स्टार्ट करें। हम छोटी सी चीज़ में भी स्टार्ट कर सकते हैं अगर हम करना चाहें तो। अगर हम नहीं करना चाहें तो हमारे पास कितनी भी सुविधा होंगी हम नहीं कर पाएंगे। अगर हमने ठान लिया कि हमें करना ही है तो हम छोटी-छोटी चीज़ों से कर सकते हैं। सुई धागा पकड़ लीजिए, पेपर पकड़ लीजिए। मान लीजिए पेपर भी नहीं है तो बच्चों की कॉपियाँ होंगी, आपकी पुरानी कॉपियाँ होंगी जिस भर चुकी होंगी, उसमें भी आप निकाल करके पेज को इस तरीके से सिल करके देख सकते हो कि आपको आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो ये छोटी-छोटी जो चीज़ें होती हैं जो हमें आगे बढ़ने में प्रोत्साहित करती हैं और हल्की हल्की सी आपकी छोटी-छोटी स्टेप आपके बहुत काम आने वाली है। ठीक है, तो दोनों साइड का हमने सिला। सिलने के बाद अब हम उल्टे की तरफ से इसे फोल्ड करेंगे। उल्टे की तरफ से फोल्डिंग करने के बाद लगभग एक इंच हम डिस्टेंस रखेंगे बगल में, क्योंकि कपड़ा हम जब हम सिलाई करते हैं तो थोड़ा एक्स्ट्रा कपड़ा हम लेकर के ही सिलते हैं। जैसे कि हम मतलब डिज़ाइनर के पास जो आता है, रेडीमेड कपड़े में आपने देखा होगा कि बहुत कम कपड़े रहते हैं और फिर दिक्कत होने लगता है, तो इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा कपड़ा रखेंगे हम तो हमें कोई दिक्कत भी नहीं होगी। ठीक है, तो दोनों साइड का हम सिलेंगे सेम प्रोसेस करके। सिलने के बाद दोनों तरफ सिलाई होने के बाद अब हमें जो लास्टिक लगाना है उसके लिए सिलाई बनानी है। तो किनारे से फोल्डिंग करते जाएंगे वरना पेपर फट जाएगा।
अगर आप लोग इस तरीके से नहीं बना पा रहे हो तो और भी सिंपल से तरीके हैं जिससे हम बना सकते हैं। कपड़े पे आप, अगर आपके पास पुरानी साड़ियाँ हैं या फिर पुराने कपड़े हैं जो आप नहीं पहनना चाहते हो, जो फट गए हैं, उसी में से आप थोड़े मोड़े कटिंग करके इस तरीके से सिल सकते हो अगर आपके पास मशीन है तो। नहीं है तो सुई धागा ट्राई करिए, मायूस होने की कोई बात नहीं है। ये प्लास्टिक एरिया है, इसे कंप्लीट करेंगे हम। देखिए, इसे कंप्लीट करने के बाद ये रेडी हो जाता है। और अगर आप सिल रहे हो तो आप उसका फ़ोटो क्लिक करके हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। हम देखना चाहेंगे कि आप लोग कैसे सीख रहे हो और कैस, कितना फाड़ रहे हो और कितना अच्छा सिल रहे हो, ठीक है। तो ये होता है फर्स्ट, फर्स्ट प्रोसेस जो कि सिलाई में सिखाया जाता है। पेपर के थ्रू हम सिखा रहे हैं ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। मान लीजिए अगर ये फट गया तो कोई बात नहीं, फिर से करें। इसके बाद अगर आपको चौड़ाई कैसे लेनी है तो मान लीजिए 9 इंच आपके बच्चे का हिप है तो आप 11 इंच रखें। अगर 11 है तो 13 इंच रखें। और बच्चे छोटे होते हैं तो उनके हिप की लंबाई आप 7 इंच रखेंगे तो 6 से साढ़े छः तक आ जाएगा, 8 इंच रख लीजिए। तो ये होता है हिप की, उनका हिप और लंबाई नाप करके आप इस तरीके से सिल सकते हो। तो वीडियो कैसा लगा प्लीज़ हमें बताइएगा। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। ये बहुत season 2 है, मैं बहुत सारी वीडियो डालने जा रही हूँ जो कि पेपर की बनी होगी और आपको सिलाई में मदद मिलेगी, ठीक है। तो वीडियो पूरा देखने के लिए thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।